नमस्कार ग्यान विज्ञान के इस नायांक में आपका स्वागत है ग्यान विज्ञान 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 को भारतिय प्राणी सर्वेक्षण ने हिमाल्य में में फ्लाई की नई प्रजाति खोजी उद्योगों एवं शैक्षणिंग संस्थानों के बीच शोद कारियों में साजधारी को प्रोचसाहन देने के लिए प्रधान मंत्री छात्रिवृति की घोशना सबसे पहले हमारी मुखे खबर शरीर में चोट लगने से खून रिस्ता है तथा संक्रमन का खत्रा बढ़ जाता है घाव भने के प्राकृतिक प्रक्रिया धीमी होती है ये प्रक्रिया दवा तथा प्रतिजीवी युक मरहम की पट्टियों से तेज की जाती है वग्यानिकों ने घाव भने की प्रक्रिया तेज करने के लिए विशेश पट्टिया विक्सित की हैं लेकिन वो महंगी तथा का मसरदार है खाली में गुजरात के भाव नगर में वग्यानिक एवं ओद्योगिक अनुसंधान परिशत की अंतरगत कारेरत केंद्रिय नमक वा समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान के वग्यानिकों ने हाइड्रोजेल नमक नया पदार्थ विक्सित किया है जो घाव भने की प्र प्राकृतिक प्रक्रिया है जो जीवन के लिए आवश्रक है जब भी त्वचा पर खरोंच या चोट लगती है तो त्वचा को नुकसान पहुंचता है और शरीर में विशाणूओं के प्रवेश का खत्रा बढ़ जाता है चोट लगने के कुछ ही मिन्टों बाद खाव भर लगने की प्रक्रिया प्राकृतिक रूप से शुरू हो जाती है एक सामान्य स्वस्तिव्यक्ति में प्लेटलेट्स खून में असक्रिय रहते हैं जब चोट लगने की जगह पर उन्हें को लेजन जैसे प्रोटीन की उपस्तिती का एहसास होता है तभी वो सक्रिय होते हैं चोट लगने पर त्वचा को नुकसान पहुँचता है और प्लेटलेट्स कोलेजन के संपर्क में आते हैं। खाव भरने की ये प्रक्रिया कुछ हफ्तों तक लगातार चलती है। खाव भरने में चार प्रक्रियाएं शामिल होती हैं। ये हैं रक्त कारिसाव, सूजन, प्रसार तथा पकना। जिस जगा चोट लगी होती है उसके आसपास की रक्त वाहिकाएं रक्त प्रवार रोकने के लिए संकुचित हो जाती हैं। साथ ही खून में उपस्तित प्लेटलेट्स चोट की जगा पर सक्रिय हो जाते हैं। प्लेटलेट्स फाइब्रिनोजिन को फाइब्रिन नामक प्रोटीन में बदलते हैं चो रक्त कारिसाव बंद करने के लिए ठक्का जमाता है। जितनी जल्दी ठक्का जमता है उतनी तेजी से घाव भरता है। दूसरे चरण में चोट गरस्त जगह पर होने वाली सूजन पर असर पड़ता है। जो एक अधिक मजबूत उतक के रूप में विवस्थित हो जाता है। जोट जोट पर लगाया जाता है तो ये जोट के रूप में परिवर्तित हो जाता है। दूसरे में थे अरन ऐसमुझर वीरा ट्राजक्वा सरे में आधिक ये लेजल शेउर भीरा क्योचब ट्राज by testing the efficacy of this hydrogel in vivo such as in mice model and rabbit model. इससे रक्तिस्राव रुकता है. ये खून में फाइब्रेनोजन नामक प्रोटीन से भी अभिक्रिया करता है. चोट के स्थान पर प्लेटलेट्स के पहुचने पर हाइड्रोजल स्पंज जैसे महीन छिद्रों द्वारा उन्हें सोक लेता है. इससे घाव भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू हो जाती है. हाइड्रोजल से एक और लाब है. ये चोट के स्थान पर गर्मी या रासाइनिक उत्मात पैदा नहीं होने देता. इस शोट के नतीजे मेटेरियल्स कमिस्ट्री बी अंक 25 साल 2017 में प्रकाशित हुए है. इस शोट को शिव नाडर विश्विद् तथा Academy of Scientific and Innovative Research ने संयुक्त रूप से संपन्न किया है. अगर ये प्रयोग चानवरों पर सुरक्षित तथा प्रभावशाले साबित हुआ तो इसे इंसानों पर प्रयोग किया जाएगा. ऐसी स्थिती में डॉक्टरों को त्वचा पर लगे चोट तथा छोटे मुटे लिए और थोड़े वक्त में दुरुस करने में आसानी होगी. अपने स्मार्टफोन से लेकर दफ्तर में वाइफाई इंटरनेट और कारों में जीपिएस नाविगेशन तक रोज मर्ना की जिंदगी में हम कई जगह बेतार संचार का प्रयोग करते हैं. बेतार संचार तक्नीकी में बिना तारों का प्रयोग कि ये डेटा स्थानांत्रित किया जाते हैं. किसी कंप्यूटर में वर्ड डॉक्यूमेंट, तस्वीरे, श्रव्वे क्लिप या सॉफ्वेर प्रोग्राम एक उपकरण से दूसरे में रेडियो या सूक्ष्म तरंगों द्वारा भीजे जाने वाले सूचना प्रसंसकरण अथवा संग्रहन को डेटा कहा जाता है. डेटा की मात्रा मापने वाली काई को बाइट कहते हैं. दूसरे शब्दों में बाइट सूचनाओं के संग्रह के समान है. उधारन के तौर पर एक किलो बाइट या केबी में एक हजार चौबिस बाइट डेटा होता है. आज भारी मात्रा में एक उपकरण से दूसरे उपकरण में कम कीमत पर डेटा भीजना असान है क्योंकि हमारे उपकरणों में 4G या चौथी जिनरेशन की बेतार संचार तक्नीकी उपलब्द है. 1980 से पहले सिर्फ 1G तक्नीकी उपलब्द थी जिसके द्वारा बेहत कम मात्रा में डेटा का स्थानांत्रण किया जा सकता था. इसके बाद 2G तथा 3GI जिससे डेटा स्थानांत्रण की रफ्तार 30 गुणा बढ़ गई. अब भारत का लक्ष 2020 तक बेतार संचार में 5G तक्नीकी प्राप्त करने की है. इस थिती में डेटा स्थानांत्रण की रफ्तार बेहत कम कीमत पर एक गीगाबाइट प्रती सेकेंड से भी अधिक हो जाएगी. भारत में विज्ञान के शेत्र में दिये जाने वाला शांती स्वरूब भटनागर पुरसकार इंजिनिरिंग के लिए टॉक्टर नीलेश महता को दिया गया है. वो भारतीय विज्ञान संस्थान बैंगलूरू में प्राध्यापक है. उन्हें बेतार संचार के शेत्र में बहुमूल्य योगदान देने के लिए इस पुरसकार से सम्मानित किया गया है, जो भविश्य में 5G का लक्ष प्राप्त करने में सहायक साबित होगा. टॉक्टर नीलेश अपनी टीम की मदद से संचार उपकरणों जैसे फोन तथा मॉडम के डिजाइन में सुधार लाकर 5G संचार प्राप करने में जुटे हैं. आम तौर पर बेतार संचार में फोन या इंटरनेट मॉडम नेटवर्क कम्प्यूटर से जुड़े होते हैं, जिन में संकेतों का स्थानांत्रण एंटेना द्वारा होता है. फोन जैसे वरतमान उपकरणों में ट्रांस्मिटर तथा रिसीवर अलग होते हैं. ट्रांस्मिटर नेटवर्क कम्प्यूटर को संकेत भेशता है जब कि रिसीवर आने वाले संकेत प्राप्त करता है. टॉक्टर निलेश एक ही उपकरण के द्वारा संकेत बेजने तथा प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं ऐसा एक ही चिप में ट्रांस्मिटर तथा रिसीवर के प्रयोग से किया जा सकता है इसके साथ कम्प्यूटर की प्रोग्रामिंग में भी सुधार लाने की आवश्यक्ता है जिसके लिए असरदार कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग तयार किये जा रहे हैं लेहाजा डॉक्टर निलेश तथा उनकी टीम पहतर कम्प्यूटर प्रोग्राम तयार करने की कोशिश कर रही है ताकि एक ही समय संकेत भेजा तथा प्राप्त किया जा सके। हाल ही में उन्होंने एक नया computer program विक्सित गिया है जो किसी computer में संचार संकेत के प्रसंसकरण से पहले की तुलना में कम समय लगाता है इससे 5G उपकरण तेज रफतार वाले तथा प्रभावशाली होने के साथ-साथ आकार में भी छोटे होंगे 5G, 4G, and now the world is very rapidly moving towards 5G. And in 5G, what we are going to see and already we are seeing this in 4G is systems with much faster data rates, much lower latencies, which means you don't have to wait for the signal to go and come back essentially through the network. And also for the operator and ability to service many more users. So, it is much cheaper for him to also run the network. And the research we are doing there does feel feed into that big research effort worldwide on this. 2014 में उन्हें NASI Scopus Young Scientist पुरस्कार मिला है. प्रतिश्टित पत्रिकाओं में उनके करीब 50 शूद पत्र प्रकाशित हो चुके हैं. और वो फविशे में 5G की अवधारना को सफल बनाने के लिए प्रयासरत हैं. ग्यान विज्ञान में वक्त एक छोटी से ब्रेक का ब्रेक के बाद हम आपको बताएंगे भारतिये प्राणी सर्वेक्षन ने किस नई प्रजाती की खोज की है. देखते रहें ग्यान विज्ञान. थेटर में पैसा होता तो शायद मैसीने में मैं आते ही. थेटर में पैसा थाई नहीं, अभी मैं नहीं. मैं तो पूरी बदन ऐसे कांपता था, वो जो थेटर की जो पहली एंट्री होती थी. तो वो मैं आज बहुत बहुत जादा मिस करता हूँ कि वो दो. नमस्कार, मैं हूँ पंकजबेरी. मुझसे मिलिये प्रोग्राम गुफ्तगु में. सिर्फ राज्य सभा टीवी पर. एतिहासिक शहर हैद्रबाद और हैद्रबाद में मौझूद मशूर चार मीनार. सद्यों से हैद्रबाद की पहचान रही चार मीनार को पंद्रा सो इकानवे में मौहमत कुले कुतुपशा ने बनवाया था. इस इमारत में चार विशाल मीनारे हैं. ये मीनारे एक महराब से जुड़ी हुई हैं. ये महराबे मीनार को सहारा भी देती हैं. चार मीनार के उपसूरती को देखने के लिए देश-विदेश से आते हैं हर साल हजारों परियटक. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है. मेफलाई लंबी समय से जीव विज्ञानियों को आकरशित करता रहा है. ये कीडे अपने जीवन का अधिकान समय पानी में बिताते हैं और सिर्फ प्रजनन के लिए धर्ती पर आते हैं. ये पानी और धर्ती पर आहार श्रिंकला को जोड़ने की महत्वपून करी हैं. अधिक महत्वपून बात ये है कि ये किसी क्षेत्र में जल गुणवत्ता के संके तक हैं हाली में भारतिय प्राणी सर्वेक्षन के एक सर्वेक्षन ने हिमालिय में मेफलाई की नई प्रजाती खोजी है और इस बात की पुष्टी की है कि ये प्रजाती स्थानिय है पेश है ग्यान विज्ञान की एक दिल्चस्प रिपोर्ट कोलकता हिस्थित भारतिय प्राणी सर्वेक्षन ने भारत में पढ़ने वाले हिमाले के एक भागों से मेफलाई की नई प्रजाती की खोज की है ये प्रजाती देश की जैविभित्ता में महतपूर्ण इस्थान रखने वाले हिमाले की इस्थान ये प्रजाती है मेफलाई ड्रेगन फ्लाई तथा दमसल फ्लाई से काफी मिलती जुलती है जिसका आकार मध्यम, शरीर पतला तथा पंखियां और पैर लंबे होते हैं साल के जिस महिने में वो प्रजणन करते हैं उस महिने यानी मे के नाम पर उनका नामकरण किया गया है ये कीडे प्राणी शास्त्र विज्ञानियों तथा विज्ञानिकों के लिए लंबे समय से आकरशन का केंद्र बने रहे हैं ये अधिक्तर समय पानी में तथा थोड़े समय के लिए धर्ती पर रहते हैं मादब पानी में सेकणों अंडे देने के बाद मर जाती है ये अंडे लार्वा में परिणत होकर पानी में विक्सित होते हैं वैस्क होने के पस्चात ये उड़कर धर्ती पर आ जाते हैं तथा प्रजनन करते हैं इस प्रकार मेफलाई की जीवन शंखला चलती रहती है दिल्चस्प बात ये है कि मेफलाई पानी में शेवाल को अपना आहार बनाते हैं जो मशलियों तथा पानी में पाये जाने वाले अन्न कीडों का आहार भी हैं धर्ती पर आने वाले वैस्क क्यूडों को मेडक, चुडिया तथा कुतरने वाले जानवर अपना आहार बनाते हैं। इस प्रकार ये जल तथा थल के बीच आहार शरंखला की महत्रपूर कड़ी है। मेफलाई में वेग्यानिकों की दिल्चस्पी का एक अन्यकारण है, ये किसी छेत्र में पानी की गुडवत्ता का संकेतक है। कई अध्यनों से पता चला है कि मेफलाई साफ पानी में ही जीवित और विक्सित हो सकते हैं, ना कि प्रदूशित जल में। इस प्रकार किसी जल जमाओ में मेफलाई की संख्या तता प्रकार के आधार पर वेग्यानिक उसमें प्रदूशन का आकलन करते हैं। करेक्टर लाइक लेग्स और मौदपाट्स। इस डियागनास्टिक एरक्टर अफ इस नूव स्पीसिस। हिमालय में मेफलाई की पाई गई नई प्रजाती की बनावट अन प्रजातियों से कुछ भिन है। इसके मूँ का आकार छोटा है तथा पैरों पर भूरे रंके अनोखे धब्बे हैं। वेग्यानिकों ने मेघाले में, गारो और खासी पहाडियों में, रोंगबू, उंखेन तथा बांकवर नदियों में तथा हिमाचल प्रदेश की मंदोदरी नदी में इस प्रजाती की खोच की है। दुनिया भर में पाए जाने वाली मेफ्लाई की धाई हजार प्रजातियों में, भारत में सिर्फ 25 प्रजातियां उपलब्द है। हिमाले के अतरिक्त पूरवी तथा पश्मी घाट में भी मेफ्लाई पाये जाते हैं। नई प्रजाती की खोच से हिमाले में नदियों की पारिस्थित की प्रणाली के अध्यन में मदद मिल सकती है अब विज्ञानिक DNA के आधार पर नई प्रजाती के अध्यन की योजना बना रहे हैं डॉक्टरेट के लिए प्रतिवर्षती जाने वाली प्रधान मंत्री चात्र वृती योजना भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौधयोगी की विभाग के अंतरगत विज्ञान और इंजिरीरी अनुसंधान बोर्ड तथा भारती उद्योग परिसंग द्वारा निजी तथ सरकारी सहयोग से आरम एक संयुक्त पहल है इस योजना में शोध करताओं को वित्ये मदद दी जाती है ताकि वो अपने शोध क्षेतर के अंतरगत और योगिक अनुसंधान द्वारा पी एचडी की डिग्री प्राप्त कर सकी ज्यान विज्ञान आपको इस चात्र वृती क ये विश्य में विस्तार से बता रहा है भारत सरकार के विज्ञान प्रद्योगी की विभाग द्वारा डॉक्ट्रेट शोध के लिए प्रधानमंत्री चात्रवत्ती योजना विज्ञान और इंजिनरिंग अनुसंधान बोर्ड तथा भारतिय उद्योग परिसंग द्वा में मानिता प्राप्त विश्व विध्यालियों तथा संस्थानों से डॉक्ट्रेट के शोधकरताओं से और द्योगिक रूप से प्रासंगिक योजनाओं के लिए आविदन आमेंत्रित किये जाते हैं इस योजना के लिए शोधकरता तथा उनकी और द्योगिक साजेदार क को संयुक्त रूप से आविदन करना पड़ता है आविदन करता को आविदन करने की तिथी से पूर्व 14 मा के भीतर पूर्ण कालीन पीएज़ी शोत करता के रूप में पंजिक्रत होना आवश्यक है आविदन से पूर्व शोत कारिक्रम को वित्तिय तथा तकनिकी सहयोग देन होता है इस च्छात्रवती योजना में आठ लाग सतर हजार रुपे वार्शिक दिये जाते हैं जिसमें पचास प्रतिशत सरकार तथा पचास प्रतिशत ओध्योगिक सहयोगी वहन करता है चात्रवती का कारिक्राम अधिक्तम चार वर्ष है जिसके अंत में शोत करता को पीएजडी की डिगरी दी जाती है प्रती वर्ष कुल सौ चात्रवतियां दी जाती हैं www.prime minister fellowshipkeem.in से अधिक जानकारी प्राब कर सकते हैं शोत करता अन्ना विश्य विद्याले काशी हिंदू विश्य विद्याले भारतिय अभियांतर की विज्ञान एवं प्रवद्योगी संस्थान जैसे प्रतिश्चित संस्थानों में शोत कर सकते हैं पीएजडी के लिए पंजीकरण तथा दाख का उद्देश उद्द्योगों के लिए लाबदायक पर योजनाओं की ओर भारी संख्या में मेधवी छात्रों को आकर्षित करना है जो निजी और द्योगिक साजेदारों द्वारा अनुसंधान तथा विकास के छेत्र में अधिक निवेश आकर्षित करने में मददगार बाच का एक अलग ही रंग कलाकार जुक कई विधाओं में हैं माहित और बेटियों को सशक्त करने के लिए उन्हें दे रहे हैं पखावच वादन की तालीम महिलाएं सारा काम करती हैं चांद पे जा रहे हैं पाइलेट हैं तो पखावच की स्खेत की मुली है शिखाने का एक मेन उद्देश है वो है कि लड़कियां भी इसमें आ गयाना चाहिए और आ रही है मेली शख्सियत में माशूरो मारो पखावच वादक अखिलेश गुंदेचासी सिर्फ राजसभाद टीवी पर भारतीय रेल 65,000 किलोमीटर रेल मार्ट और 7,000 स्टेशन के साथ दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्ग रोजाना करीब 19,000 रेल गाडियां ढोती हैं दो करोड से ज्यादा मुसाफिर और 25 लाग टन माल 14,000,000 कर्मचारियों वाली भारतीय रेल रोजाना दौरती है जितना धरती से चांद पर चार बार चले जाएं इतना ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है और आईए अब तेज रफ्तार से नजर डालते हैं देश और दुनिया की कुछ और दिल्चस्प वैग्यानी कतिविधियों पर इंडोनेशिया की अधिकारियों ने गंभीर चितावनी जारी कर ज्वाला मुखी से प्रभावित होने वाले संभावित शेत्र को खाली करने को कहा है उन्हें बाली के माउंट एगंग में ज्वाला मुखी विसफोट का अंदेशा है पहाड से निकलने वाला काला धुवा तथा राख 11,150 फीट की उचाई तक पहुच रहा है अधिकारियों ने आसपास रहने वालों को चट्टानों तथा मलबे से दूर रहने को कहा है जिने लहार्स कहते हैं इन्हें पहाड की धलान से नीचे आते हुए देखा गया है अंधिमबार माउंट एगंग ज्वाला विधी तैयार की है ताकि देश में इन्दन की बड़ती मांग पूरी की जा सके आइटी रुड़की के शोदकरताओं ने वाहन में प्रयूक्त जैविक डीजल उतपादन के लिए पहली बार कच्चे ग्लिसरॉल का प्रयोग किया है इसके दुआरा फोटो बायो रियक्टर में कार्बन तथा नाइट्रोजन मिश्रित परपोशी सूख्शम शैवाल पैदा किया गया इस शोदका उदेश्य सूख्शम शैवाल से जैविक डीजल का उतपादन लागत कम करना तथा तेज रफतार उतपादन विधी विक्सित करना था एक नई जीन थेरपी आँखों से लाचार लोगों को द्रिश्टी देने में सफल रही है चो रेटीना की जनदार बीमारी से पीड़ थे इस बीमारी को लेबर कंजेनिटल एमॉरसिज या LCA भी कहते हैं ये बीमारी मरीज पर धीरे धीरे असर करती है और अंत में उसे पूरी तरह आँखों से लाचार बना देती है अमेरिका में युनिवरसिटी आफ इवोवा के शोदकरताओं ने इस विधी का 29 में से 27 मरीजों पर सफल परीक्षड किया जिनके देखने की शम्ता में काफी विकास हुआ और वो बिना चड़ी की मदद से टहलने में सक्षम हो गए शोदकरताओं ने New Orleans के American Academy of Ophthalmology के 2017 में आयोजित 121 वे वार्शिक बैठग में शोद के नतीजे प्रस्तुत किये फिलहाल अमेरिका का आहार तथा दवा प्रशासन इस थेरपी की जाच कर रहा है भारती प्रोध्योगी संस्थान रूर्खी के चात्रों ने हाल ही में कम लागत में मिट्टी की गुणवत्ता जाचने की विधी विक्सित की है ताकि किसानों को फसल का उत्पादन बढ़ाने में मदद मिले इस विधी का नाम सॉल्विंग नाइट्रोजन अप्लिकेशन प्रोब्लम्स रखा गया है जो खाद के प्रयोग में संतुलन ध्वारा अपने उदेश्य को प्राप्त कर सकता है इस विधी में फसल की पत्तियों पर मल्टी स्पेक्टरल इमजिंग तस्वीरों की मदद से खाद का अधिक्तम प्रयोग सुनिश्शित किया जा सकता है इसके लिए कैमरा विशेश तरह से तयार किया गया है जिससे मिट्टी में नाइट्रूजन की मातरा का पता चल सके नई दिल्ली में इंटरनाशनल सेंटर फॉर जेनेटिक इंजिनरिंग अन बायो टेकनोलोजी या आइसी जी इबी ने वैक्सीन के विकास के लिए 27 से 29 नवंबर तक अंतराश्रिय वैक्सीन सम्मेलन का आयोजन किया विज्ञान एवं प्रॉद्योगी की तथा प्रित्वी विज्ञान मंत्री टॉक्टर हर्श वर्दन ने आयोजन का उद्गाटन किया तीन दिन तक चले सम्मेलन का उद्देश था तुनिया भर के वैज्ञानिकों को उन शोधों से परिचित कराना जो भविशे में जीका वाइरस, HIV, तपेदिक, इत्यादी रोगों के लिए वैक्सीन तयार करने में मदद कर सकते हैं और विज्ञान के इतिहास में इस हफते हम याद कर रहे हैं सरजगदीश चंद्र बोस को जो जेसी बोस के नाम से लोग प्रिये थे उनका जन्म 30 नवंबर 1858 को हुआ था सरबोस एक भौतिक विज्ञानी, जीव विज्ञानी, जैव भौतिक विज्ञानी, वनस्पती विज्ञानी तथा एक पुरा तत्व वेता के अलावा विज्ञान गल्प लिखने वाले प्रारंभिक विज्ञान लेखकों में से एक थे उन्होंने रेडियो तथा सूक्ष्म तरंगों के क्षेत्र में महत्वपून योगदान दिया भारत में प्रायोगिक विज्ञान शूरू करनी की दिशा में भी उनका एहम योगदान था वो यांत्री कोहिरर के द्वारा रेडियू तरंगू की खोज करने के लिए अर्थ-चालक जंक्षनों का प्रयोग करने वाले पहले व्यक्ती थे सर्बोस भारत में वनस्पती विज्ञान की जनक थे और उन्होंने क्रेसकोग्राफ का आविशकार किया ये एक ऐसा उपकरन है जो पौधू में विकास की माप करता है उन्होंने इस उपकरन का पहला प्रयोग एक पत्ती, एक गाजर और एक शर्ण पर किया इस उपकरन की द्वारा उन्होंने एक खाद, सूर्य प्रकाश, तापमान तथा बेतार तरंगों के प्रती, पौधू की प्रतिक्रिया पर शोध किया सर्बोस अपनी पुस्तकों के लिए भी प्रसित थे जैसे response in the living and non-living, जो 1902 में प्रकाशत हुआ, तथा 1926 में प्रकाशत, the nervous mechanism of plants सर्बोस पहले भारतिये जैव भौतिक विज्यानी थे, जिनने 1920 में Royal Society की सदस्यता से सम्मानित किया गया 23 नवंबर 1937 को 78 वर्ष की आयू में उनका देहांत हो गया उन्हें जीवन भर विभेन प्रतिष्ठत सम्मानों से नवाजा जाता रहा, जैसे 1903 में Companion of the Order of the Indian Empire, तथा 1917 में Knight Bachelor विज्यानिक शोद को समर्पित तथा सर जेसी बोस्तवारा कोलकता में स्थापित बसू विज्यान मंदिर की स्थापना को इस वर्ष सौ साल पूरे हो रहे हैं विभेन क्षेत्रों में सर बोस्त के अनुसंधान आज भी विज्यानिकों के लिए प्रेड़ना का स्तुरोथ हैं तो इस सब्तहा के ग्यान विज्यान के एपिसोड में इतना ही, ये एपिसोड आपको कैसा लगा, इस बारे में आप अपने विचार जरूर भेजें आप अपने सुझाव हमें हमारे इमेल पते news at विज्यानप्रसार.gov.in पर भेज सकते हैं, आप पत्र द्वारा भी हमें सुझाव भेज सकते हैं, हमारा पता है विज्यानप्रसार C24 कुतुब इंस्टिट्यूशनल एरिया नई दिल्ली 11-0016 तो अगले हफते हम फिर मिलेंगे विज्यान की नए खोज, आविशकार और समाचार के साथ, तब तक के लिए मुझे और मेरी टीम को दीज़े अजाज़त, नमस्कार झाल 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 झाल